गंध दुरादुषाम नित्यम पुष्टाम करीश्वनी ईश्वरी सर्वभूतानां तामिहोपवे श्रियम्मा। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सभी दर्शकों का, आप सभी यात्रिकों का हार्दिक अभिनंदन है, सुस्वागत है हमारे चैनल Bhaktiras Live में। बंधुओं, आप सभी को दीपावली महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। बंधुओं, दीपावली के लिए हम बहुत ही खास कार्यक्रम आपके लिए लेकर के आए हैं कि कैसे आपने लक्ष्मी पूजा करके कैसे अपने घर में खुशियों को प्राप्त करना है, कैसे अपने घर में आपने अन्न धन के भंडार भरने हैं, कैसे आपने अपने घर के ऊपर लक्ष्मी की कृपा करनी है, कैसे लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होगी। इन सब के लिए आप देखिए हमारा ये खास कार्यक्रम। बंधुओं, लक्ष्मी, लक्ष्मी पूजन, दीपावली जे महापर्व कब आ रहा है? जे आ रहा है बुधवार 7 नवंबर 2018 को, अर्थात बुधवार। बुधवार को ये त्यौहार आ रहा है, इसलिए ये बहुत ही शुभ कामनाएं आपके लिए लेकर के आए, जी हम कामना करते हैं। तो बंधुओं, कैसे करनी है आपने दीपावली में माँ लक्ष्मी की पूजा? बंधुओं, लक्ष्मी माँ श्रीश्चते लक्ष्मी च पत्न्या बोहो रात्रे पार्श्वे नक्षत्राणि रूपमश्विनो व्यातम्मा इस नन्नी खाना मुम्मई खाना सर्वालोकमयी खाना। इस मंत्र में सबसे पहले ये बात बताई गई है कि भगवान विष्णु की दो पत्नियां हैं, एक श्री और दूसरी लक्ष्मी। हम कहते हैं कि श्री और लक्ष्मी किसी प्रकार की समानता नहीं है, ये एक ही है। लेकिन लक्ष्मी, एक लक्ष्मी ऐसी होती है जो व्यक्ति की बुद्धि को स्थिर कर देती है, जो व्यक्ति की बुद्धि को सात्विक बना देती है। और एक लक्ष्मी वो है जो व्यक्ति की बुद्धि को बिगाड़ देती है, व्यक्ति को अभिमान में भर देती है। बंधुओं, ये सब क्या है? क्योंकि माँ लक्ष्मी की अगर बात करें तो माँ लक्ष्मी की सवारी उल्लू भी है, माँ उल्लू के ऊपर बैठकर भी आती है। लेकिन आपको कैसी लक्ष्मी की प्राप-, प्राप्ति होनी, होनी चाहिए, आपको कैसी लक्ष्मी चाहिए? आपके पास जो भी लक्ष्मी आए वो इस प्रकार से आए, वो आपके मान में बढ़ोतरी करे, आपका यश बढ़ाए। इन सब को लेकर के अगर हम सात्विक लक्ष्मी की प्राप्ति करना चाहते हैं तो उसके अलग-अलग ढंग हैं, क्योंकि महालक्ष्मी की पूजा में अनेक प्रकार के उपाय बताए गए हैं विद्वानों के द्वारा और हम भी करते आ रहे हैं। लेकिन जो सात्विक उपाय है वो क्या है? सर्वप्रथम हमें लक्ष्मी की प्राप्ति होनी चाहिए। लक्ष्मी कैसे मिलनी चाहिए? लक्ष्मी चाहिए भगवान विष्णु के साथ, गणपति जी के साथ, शुभ लाभ के साथ, माँ सरस्वती के साथ।
क्योंकि अकेली लक्ष्मी जब भी आएगी वो आपकी बुद्धि को भ्रमित कर देगी। इसमें कोई संदेह करने की संदेह करने की आवश्यकता नहीं है। लक्ष्मी सदैव ही व्यक्ति के मन को दो प्रकार से चलाती है, एक सात्विक और, और दूसरा व्यक्ति को अनेक प्रकार की समस्याओं में भी डाल देती है। लेकिन इस वर्ष जो लक्ष्मी महालक्ष्मी दीपावली का जो महापर्व आ रहा है, उसमें हमने क्या करना है, वो कब आता है? वो आता है कार्तिक कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को। कार्तिक कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा काली रात्रि होती है। अमावस्या जब चांद उदय नहीं होता, अर्थात अंधकार रात्रि, जब अंधेरा ही अंधेरा होता है। वैसे तो अंधकार प्रत्येक अमावस्या को होता है, लेकिन कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को ज़्यादा अंधेरा होता है, सबसे ज़्यादा काली रात भी इसे कहा गया है। इसलिए ज़्यादातर जितने भी तंत्र मंत्र इत्यादि प्रयोग होते हैं वो दीपावली वाले दिन ही जो तांत्रिक हैं वो करते हैं। तो हमने क्या करना है, हमें लक्ष्मी चाहिए, माँ लक्ष्मी की कृपा हमें चाहिए। तो हमने क्या करना है बंधुओं, प्रातः काल उठना है। प्रातः काल उठ करके हम सबसे पहले तो प्रसन्नचित्त हो जाएं। प्रसन्नचित्त अर्थात हमारे घर में माँ लक्ष्मी आएगी। माँ लक्ष्मी आपके ऊपर सदैव कृपा करे, सदैव आपके घर में ही रहे। लेकिन उस दिन माँ आती है इस दरगाह के ऊपर। जो शास्त्रों में, हमारे पुराणों में लिखा गया है कि दीपावली वाले दिन लक्ष्मी माँ इस संसार के ऊपर, इस दरगाह के ऊपर विचरण करती है और जहाँ पर उसे अच्छा लगे, जहाँ पर माँ का चित्त रम जाए, माँ वहाँ चली जाती है। इसलिए हम सभी अपने घर को सजाते हैं, सुंदर सुंदर दीप जलाते हैं, सुंदर सुंदर उपकरणों को अपने घर में लेकर के आते हैं। लेकिन मेरे बताए हुए अगर आप उपाय करेंगे, मेरे बताई हुई बातों को अगर आप उनके ऊपर अनुसरण करेंगे, अनुमोदन करेंगे, तो निश्चित ही आपके घर में माँ लक्ष्मी जरूर आएगी। क्योंकि माँ लक्ष्मी वहाँ जाती है जहाँ पर भगवान विष्णु पहले से विद्यमान हों। मैंने पहले भी कहा कि भगवान विष्णु जब भी जाते हैं वो अकेले नहीं जाते। और माँ लक्ष्मी को क्या चाहिए? माँ लक्ष्मी को चाहिए भगवान विष्णु का साथ, भगवान विष्णु का प्रेम। धन त्रयोदश वाले दिन मैंने आपसे कहा था कि अपने सारे धन को भगवान विष्णु के सम्मुख रख दीजिए, माँ लक्ष्मी को भगवान विष्णु के सामने रख दीजिए। उससे क्या होता है? उससे माँ प्रसन्न होती है। माँ कहती है भगवान विष्णु से कि इस संसार ने मुझे बहुत भटकाया, मेरे पीछे लोग एक दूसरे की जान के दुश्मन बन जाते हैं, ये संसार मुझे दुत्कारता है, मुझसे प्रेम नहीं करता। लेकिन इस संसार, इस प्राणी ने अगर आपने धन रखा हो तो माँ आपके लिए भगवान विष्णु से प्रार्थना करेगी कि इस प्राणी ने पुनः मेरा और आपका मिलन करवाया है, इसलिए प्रभु इसके घर में कभी किसी प्रकार की कमी नहीं रहनी चाहिए। और भगवान विष्णु क्या है? भगवान विष्णु है पालनहार। पालनहार अर्थात पालन करने वाले। इस प्रकार भगवान विष्णु की आपके ऊपर कृपा होगी और निश्चित ही माँ लक्ष्मी आपके घर में अवश्य प्रवेश करेगी। उस दिन आप माँ लक्ष्मी का विशेष पूजन करें।
प्रातःकाल उठ करके अपने घर में प्रातःकाल ही देसी घी से, अगर देसी घी गौ मैया का हो तो बहुत उत्तम है, उससे आप एक दिया जलाएं जो सायंकाल तक जलता रहे और उस दिए में आप मीठा पदार्थ, आप जो मीठी गेहूं होती है उसे आप चढ़ाइए, आप पतासे चढ़ाइए, आप नैवेद्य अर्पण करें, माँ को आप प्रिय लगने वाले कमल के जो बीज हैं, कमल के पुष्प हैं, वो अर्पण करें। प्रातःकाल ही अपने घर में एक दीपक जलाएं और माँ के आने की प्रतीक्षा करें, क्योंकि माँ सारा दिन इस पृथ्वी के ऊपर विचरण करती है और कभी भी आपके घर आ सकती है। सात्विक रहें, अपने घर का जो मुख्य दरबार है, मुख्य द्वार को आप खोल करके रखिए ताकि माँ आपके घर में कभी भी आए तो आपका जो मुख्य दरबार है वो बंद ना हो। इसलिए माँ को आने के लिए आप पहले से ही घर के मुख्य द्वार पर पुष्प इत्यादि, जल इत्यादि रखें ताकि माँ के स्वागत में वो सब पहले से तैयार हो। बंधुओं, फिर आगे सायंकाल तक आप माँ लक्ष्मी के गीत संगीत, माँ के मंत्र ओम श्री लक्ष्मी आय नमः, श्री लक्ष्मी आय नमः इत्यादि मंत्रों का आप दिन भर जप कीजिए। जप करने के बाद जब शुभ मुहूर्त, इस बार ये जो शुभ मुहूर्त है वो कब आ रहा है, वो पाँच बज के सत्तावन मिनट, अर्थात अगर सीधी सीधी बात करें तो सायंकाल छः बजे से लेकर के रात्रि आठ बजे तक जो अच्छा मुहूर्त है, जिस मुहूर्त में आप पूजा करोगे तो आपको फल की प्राप्ति होगी। आप अगर किसी पंडित जी को बुला करके अपने घर में पूजा करवाते हैं तो आप पंडित जी को समय दीजिए इसी समय में से कि वो आपके घर में आकर के आपका लक्ष्मी पूजन करवाएं। और कुछ बहुत से हमारे भाई बंधु ऐसे हैं जो अपने घर पे भी पूजन करते हैं और अपने व्यापार, अपनी दुकान पर भी पूजन करते हैं। तो बंधुओं, अगर आप अपने घर में पूजन कर सकते हैं तो घर में पूजन आप रात्रि के समय भी कर लें, बाद में भी कर लें, तब भी अच्छे मुहूर्त हैं। लेकिन विशेष मुहूर्त जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस मुहूर्त में आप अपनी दुकान पर पूजन कीजिए, क्योंकि आपकी दुकान पर अगर लक्ष्मी आएगी तो वहाँ से होकर के फिर आपके घर में भी वह स्वतः ही पहुँच जाएगी, क्योंकि आप अपनी दुकान से जो भी कमाएंगे वो अपने घर ही तो लेकर के जाएंगे। इसलिए ये जो विशेष मुहूर्त मैं बता रहा हूँ, इससे जो व्यापारी बंधु हैं मेरा हमारे भाई, जिनकी दुकानें हैं, व्यापार करने वाले हैं, अपने घर के बाहर पूजा, अपनी दुकान पर, अपने गोदाम में, अपने ऑफिस में पूजा करना चाहते हैं, वो कृपया इस विशेष मुहूर्त का जो प्रयोग है वो अपनी दुकान पर करें। वहाँ पर पंडित जी को बुलाएं, अगर खुद भी करते हैं तो खुद करें। पूजा करने की विधि क्या है? पूजा करने से पूर्व सर्वप्रथम आप अपने हाथ में अक्षत पुष्प लेकर के अपनी पूजा स्थली में पहले आप सुंदर आप आसन बिछाएं, सुंदर रुमाला बिछाएं, उसके ऊपर गणेश जी एवं लक्ष्मी की सुंदर प्रतिमा को सजाएं और उनके इर्द गिर्द आप शुभ लाभ इत्यादि को स्थापित करके आप उस पूजा में सर्वप्रथम अपने हाथ में अक्षत और पुष्प लेकर के, अगर साथ में कमल के जो बीज हैं, जैसे कमल गट्टा भी कहते हैं, वो भी साथ में लेकर के आप माँ लक्ष्मी का आवाहन करें, प्रार्थना करें गण गणपति जी से, गणेश जी से कि गणानंत्वा गणपति गुंगवा महे, प्रियानंत्वा प्रियपति गुंगवा महे, निधिनंत्वा निधिपति गुंगवा महे, बसो ममा आहम जानि गर्भाधमा त्वम जासि गर्भाधम्मा इत्यादि माँ लक्ष्मी का आवाहन करें कि हे माँ हमारे घर में आए। फिर उस पुष्पांजलि को आप उनके चरणों में छोड़ दें। और फिर उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आप करें संकल्प। संकल्प में माँ से प्रार्थना करें। अगर आपके व्यापार में कमी आ रही है, अगर आपका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, तो माँ से प्रार्थना करें कि माँ मुझे भरपूर मात्रा में प्राप्त हो, मेरे संकट को हरे और आप सदैव सभी भक्तों का पालन करने वाले हैं। भगवान विष्णु का भी साथ में ध्यान करें। और फिर आप पंचामृत से उन दोनों गणेश अंबिका का स्नान करवाइए। सर्वप्रथम आप दूध से स्नान कराएं। दूध से स्नान कराने के बाद आप शुद्ध जल चढ़ाएं। फिर आप दधी से स्नान करवाएं। दही चढ़ाने के बाद आप शुद्ध जल से स्नान कराएं। फिर आप घृत चढ़ाएं। घृत चढ़ाने के बाद शुद्ध जल से स्नान कराएं। फिर आप मधु शहद चढ़ाएं। शहद चढ़ाने के बाद आप शुद्ध जल से स्नान करवाएं। फिर आप शक्कर चढ़ाएं। शक्कर चढ़ाने के बाद आप शुद्ध जल से स्नान करवाएं। फिर इन दोनों की प्रतिमाओं को, अगर चांदी की प्रतिमाएं हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप किसी भी प्रति-, किसी भी धातु की प्रतिमाओं को अच्छे वस्त्र से, आप स्वच्छ वस्त्र से इन दोनों को साफ करें। शुद्ध जल से स्नान कराने के उपरांत फिर गणेश जी को आप यज्ञोपवीत अर्पण करें, माँ को वस्त्र अर्पण करें। फिर इन दोनों को आप तिलक लगाएं। अगर हल्दी का तिलक माँ गण-, माँ लक्ष्मी को लगाएं तो बहुत उत्तम है। गणेश जी को सिंदूर का तिलक चढ़ाएं। इनको अगर चावलों को पीला रंग करके वो चढ़ाएं, माँ लक्ष्मी को कमल के बीज चढ़ाएं और माँ लक्ष्मी को पीले रंग के पुष्प चढ़ाएं और माँ को नैवेद्य अर्पण करें। नैवेद्य किसी भी प्रकार की हो सकती है। मीठा अर्पण करने के बाद माँ को जल अर्पण करें। जल अर्पण करने के बाद माँ को आप फल अर्पण करें। फल क-, फल अर्पण करने में श्री नारियल अवश्य होना चाहिए। वो माँ को अर्पण करने के बाद आप स्तुति करें, प्रार्थना करें। इस प्रकार विधिवत ढंग से आप माँ का पूजन करें और फिर अंत में फल और दक्षिणा दे करके माँ की स्तुति करें। और इस प्रकार विधिवत पूजा करने से आपको निश्चित ही लक्ष्मी की प्राप्ति होगी। बंधुओं, एक बहुत ही मुख्य बात है कि इस दिन हमने इनका विसर्जन नहीं करना होता, इसलिए उनकी आरती हमने नहीं गानी होती। हम आरती ना करें और माँ को अपने घर में रहने के लिए बाध्य करें, माँ से रिक्वेस्ट करें, प्रार्थना करें। जैसे कि हमारा कोई प्रिय मित्र, हमारा कोई रिश्तेदार घर में आता है और हमारा मन करता है कि हम अपने घर से ना भेजें, तो उनको विनय करते हैं, प्रार्थना करते हैं। इसलिए वैसा संबंध भगवान के साथ बनाएं, उनको वहाँ रुकने के लिए प्रार्थना करें। और अगर रात भर जाग करके आप गणेश लक्ष्मी जी का संकीर्तन करें तो बहुत उत्तम बात है। माँ किसी भी क्षण, किसी भी पल आपके घर आ सकती है। बंधुओं, ये थी दीपावली के ऊपर विशेष जानकारी।
अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Bhaktiras Live को सब्सक्राइब नहीं किया तो सर्वप्रथम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का चिन्ह दबाएं ताकि हमारे द्वारा दी गई प्रत्येक जानकारी आप तक सहजता से मिल सके। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।